नमस्ते छात्रों, मैं हूँ श्री गायकवाड़ आर्यल। ज्ञानसमृद्ध दिशा चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत। आज हम कक्षा-9वीं का पाठ सातवां डॉक्टर का अपहरण, इसका स्वाध्याय देखते हैं। छात्रों, इस वीडियो को बार बार देखिए, अपने दोस्तों को शेयर करें। अगर आप पहली बार मेरे इस वीडियो को देख रहे हो तो ज्ञानसमृद्ध दिशा चैनल को सब्सक्राइब करें।
छात्रों, ये जो स्वाध्याय हैं ये कृति पत्रिका पर आधारित हैं। देखते हैं परिच्छेद क्रमांक पहला कहाँ से शुरू होता है? कुछ महीनों पहले, यहाँ से लगातार शुरू होता है। पहुँचने की आदत थी यहाँ तक। कहाँ ये परिच्छेद? पाठ्य पुस्तक पृष्ठ क्रमांक 21 पर है। छात्रों, इसके लिए पहले किताब निकालिए, पुस्तक निकालिए हिंदी की, और पन्ना नंबर मतलब पाठ्य पुस्तक पृष्ठ क्रमांक 21 देखिए। वहां पर लिखा है कुछ महीनों पहले, यहाँ से शुरू होता है। पहुंचने की आदत थी यहाँ तक देखिए। इस परिच्छेद में कुछ कठिन शब्दार्थ आए हैं। लापता, लापता मतलब गुम, सीरियस मतलब चिंताजनक, परम मतलब सबसे बढ़कर, सहर्ष खुशी खुशी, गाउन मतलब लबादा, नाइट ड्रेस। देखते हैं छात्रों इस परिच्छेद पर आधारित कुछ कृतियां। प्रश्न मतलब कृति, निम्नलिखित परिच्छेद पढ़कर सूचनाओं के अनुसार कृतियां कीजिए। कृति पहली आकलन कृति है, आकृति पूर्ण कीजिए। आपको आकृति पूर्ण कीजिए या संजाल पूर्ण कीजिए ऐसा पूछा जाएगा। तो आकृति पूर्ण कीजिए में पहला प्रश्न है, जब घर की घंटी बजी थी तब कितने बजे थे? लगभग जब घर की घंटी बजी थी रात को लगभग 2 बजे। कितने बजे? रात को लगभग 2 बजे। परिच्छेद में उत्तर ढूंढिए, मिलता है क्या देखिए। प्रश्न दूसरा, अक्सर रात को डॉक्टर भटनागर को जगाने वाले, डॉक्टर भटनागर को रात को जगाने के लिए कौन-कौन आते थे? परिच्छेद में देखिए, अस्पताल का चौकीदार या घर बुलाकर ले जाने वाले लोग। तीसरा प्रश्न है छात्रों, डॉक्टर भटनागर जिसे मानते थे अपना फर्ज, डॉक्टर भटनागर किसे अपना फर्ज मानते थे? जरा देखिए, ढूंढिए। यहां डॉक्टर भटनागर जिसे फर्ज मानते थे वे है मरीजों की सेवा करना। आपको क्या लिखना है? मरीजों की सेवा करना। छात्रों, कृति क्रमांक दूसरी आकलन कृति है, उपर्युक्त परिच्छेद से दो ऐसे प्रश्न तैयार कीजिए जिनके उत्तर निम्नलिखित शब्द हो। पहला शब्द कौन सा है? फीस।
फ़ीस की, यह पहला शब्द। ऐसा प्रश्न निर्माण कीजिए, तैयार कीजिए, जिसका उत्तर फ़ीस की, ये उत्तर आना ज़रूरी है। दूसरा शब्द जो उत्तर है, डॉक्टर भटनागर के। डॉक्टर भटनागर के ये उत्तर आना ज़रूरी है, ऐसा प्रश्न निर्माण कीजिए। प्रश्न कैसा होगा? देखिए, प्रश्न पहला, डॉक्टर भटनागर किस बात की चिंता नहीं करते थे? अर्थात फ़ीस की चिंता नहीं करते। तो आपको उत्तर नहीं लिखना है, खाली प्रश्न निर्माण करना है, खाली प्रश्न नहीं लिखना है। अंत में प्रश्नार्थक चिन्ह लिखना ज़रूरी है। दूसरा प्रश्न ले हैं यहाँ पर, कुछ महीने पहले आपने किसके लापता होने का समाचार पढ़ा होगा? अर्थात डॉक्टर भटनागर के लापता होने का समाचार पढ़ा होगा। तो आपको उत्तर नहीं लिखना है, जो यहाँ पर प्रश्न दिया है ना, वही प्रश्न लिखना है। छात्रों, अगली कृति है सत्य असत्य लिखिए। रात को जगा देने पर डॉक्टर भटनागर बुरा नहीं मानते थे। यह सत्य है, असत्य है? सत्य है। उत्तर में देखिए, ये उदा <clears throat> ये जो वाक्य है, ये जो विधान है, ये सत्य है। दूसरा विधान <clears throat> विधान, दूसरा वाक्य है, डॉक्टर भटनागर को अस्पताल पहुँचने में अक्सर देर हो जाया करती थी। गलत मतलब असत्य। क्या है? असत्य। कृति क्रमांक तीसरी, शब्द संपदा कृति। पहला प्रश्न उसमें, इन शब्दों के समानार्थी शब्द लिखिए। कौन से शब्द हैं? लापता, दवाई, चिंता, समाचार। तो इसके कौन शब्द हैं? लापता के लिए शब्द है गुम हो जाना, दवाई के लिए औषधि, चिंता के लिए फ़िक्र, समाचार के लिए खबर। छात्रों, प्रश्न क्रमांक दूसरा, इन शब्दों के विरुद्धार्थी शब्द लिखिए। आपको विरुद्धार्थी के बदले ये भी आ सकता है, विपरीत अर्थ के शब्द, विलोम शब्द, ऐसा भी। तीनों का मतलब एक ही होता है, विरुद्धार्थी शब्द। जागना, उत्तर देखिए, जागना का क्या होता है? मतलब सोना, विरुद्धार्थी। रात, रात के विरुद्धार्थ क्या होता है? दिन। बुरा, बुरा का विरुद्धार्थी क्या होता है? भला। घर, घर का विरुद्धार्थ क्या होता है? बाहर। छात्रों, कृति क्रमांक चार, सहमत मतलब अभिव्यक्ति। आप इस प्रश्न का उत्तर आपके मन से लिख सकते हैं, आपके विचार लिख सकते हैं, लेकिन उस मुद्दों के आधार पर। मरीजों की सेवा करना डॉक्टर का परम धर्म है। इस विषय पर अपने विचार छह से आठ पंक्तियों में लिखिए। उत्तर यहाँ पर नमूना के <clears throat> नमूना के तौर पर दिया है। मरीजों की जाँच करके उनका उचित उपचार करना डॉक्टर का काम है। मरीजों को अपने डॉक्टर पर भरोसा होता है कि वे उनका उचित उपचार कर उसे स्वस्थ करेंगे, अच्छा करेंगे। डॉक्टरों को मरीज की अपेक्षा पर खरा उतरना चाहिए। जो डॉक्टर मरीजों के साथ आत्मीयता का व्यवहार करते हैं और उनकी सुचारू रूप से चिकित्सा करते हैं, मरीज उन्हें हमेशा याद रखते हैं। डॉक्टरों का काम चिकित्सा के माध्यम से मरीज की सेवा करना होता है। अच्छे डॉक्टर अपने इस कर्तव्य के प्रति जागरूक होते हैं, उनके लिए रात दिन कोई माने नहीं रखता। वे समर्पित भाव से मरीजों की सेवा करते रहते हैं।
छात्रों, परिच्छेद क्रमांक दूसरा कहाँ से शुरू होता देखिए, आप पुस्तक में देखिए, पाठ्य पुस्तक पृष्ठ क्रमांक 21 पर है और 22 पर है। कुछ ये जो परिच्छेद है ये पान नंबर मतलब परिच्छेद क्रमांक मतलब पन्ना नंबर 21 पर शुरू होता है, आरंभ होता है और समाप्त होता है 22 पर। देखिए कहाँ से शुरू होता है, किंतु उस दिन यहां से शुरू होता है तो 22 पान नंबर पर समाप्त होता है। कहां समाप्त होता है? सूचना तुरंत दी जाए, यहां समाप्त हो जाता है। छात्रों, इस परिच्छेद पर आधारित कुछ कठिन शब्दार्थ हैं। गंभीर, गंभीर का मतलब है चिंताजनक। हैरानी, हैरानी का मतलब परेशानी। वायरलेस मतलब बेतार, जिसको तार नहीं होती, वायर नहीं होती ऐसा, जैसे रेडियो, टीवी, मोबाइल आदि। छात्रों, आपको यहाँ प्रश्न दिया है, मतलब कृति दी है, निम्नलिखित परिच्छेद पढ़कर सूचनाओं के अनुसार कृतियां कीजिए। आकलन कृति है पहली, क्या है? आकृति पूर्ण कीजिए। डॉक्टर भटनागर के बारे में उनकी पत्नी का अनुमान। डॉक्टर भटनागर लापता हो गए तो वो क्या अंदाजा लगाती है उनकी पत्नी? पहला अंदाजा है मरीज की हालत गंभीर होगी, मतलब मरीज की हालत गंभीर होना। दूसरा अंदाजा है सीधे अस्पताल चला जाना, डॉक्टर मरीज को देखकर रात में ही सीधे अस्पताल गए होंगे, यह अंदाजा है उनका। छात्रों, दूसरा प्रश्न है हैरानी बढ़ने का कारण। हैरानी क्यों बढ़ी, कब बढ़ी? हैरानी बढ़ने का कारण है मरीजों का <clears throat> मरीजों का डॉक्टर के घर पर पूछताछ करना। जब डॉक्टर अस्पताल में नहीं पहुंचे तो मरीज घर पर पूछताछ करने के लिए आने लगे। छात्रों, प्रश्न क्रमांक है तीसरा और वो है शाम को की गई कार्रवाई। क्या कार्रवाई की गई शाम को? शाम को की गई कार्रवाई कौन सी है? पुलिस स्टेशन को सूचित करना, पुलिस स्टेशन को सूचित कर दिया। छात्रों, कृति क्रमांक दूसरी आकलन कृति आकृति पूर्ण कीजिए। पुलिस की कार्रवाई, कार्रवाई क्या है पुलिस की, क्या किया उन्होंने? देखिए, पुलिस की कार्रवाई है चारों ओर खोज शुरू, वायरलेस से संदेश भेजना, ये कार्रवाई कर दी। दूसरा प्रश्न है इसमें घटना से संबंधित सूत्र। जो घटना हो गई है लापता होने की, उससे संबंधित कौन सा सूत्र है? तो सूत्र यही है, डॉक्टर भटनागर को ले जाने वाली गाड़ी के पहियों की निशान। छात्रों, प्रश्न क्रमांक दूसरा है और वो है निम्नलिखित वाक्यों को परिच्छेद के घटनाक्रम के अनुसार लिखिए। छात्रों, यहाँ पर आपको चार वाक्य दिए हैं, उनका क्रम बदल दिया है तो आपको उनको सही क्रम से लगाना है। परिच्छेद आप पढ़ते जाइए, पढ़ते पढ़ते ये चारों में से जो पहले नंबर पर वाक्य आएगा उसे नंबर एक पर लिख दीजिए। आगे पढ़ते जाइए परिच्छेद को और जो वाक्य पहले के बाद आएगा उसे दो नंबर पर लिख दीजिए। और <clears throat> और परिच्छेद आगे बढ़ते जाइए और पढ़ते पढ़ते जो दूसरे के बाद जो आएगा उसे तीन नंबर पर लिख दीजिए और जो बचा होगा चौथा वाक्य वो चार नंबर पर लिख दीजिए। हो गया आपका उत्तर। छात्रों, ये उत्तर ऐसे हैं। <clears throat> नंबर एक पर उन्होंने मित्रों तथा कुछ अन्य संबंधियों को फोन किया। दूसरा है डॉक्टर भटनागर का इस तरह गायब हो जाना पुलिस के लिए हैरानी का कारण बन गया। तीसरा वाक्य आता है पढ़ते पढ़ते चारों ओर खोज शुरू हो गई। और चौथा वाक्य, उन्हें लेने के लिए कोई गाड़ी आई थी। छात्रों, कृति क्रमांक तीन, शब्द संपदा। शब्द समूह के लिए परिच्छेद में आए एक एक शब्द लिखिए। जिसे चिकित्सा करने का अधिकार प्राप्त होता है उसे क्या कहते हैं? डॉक्टर। क्या कहते हैं? डॉक्टर। छात्रों, दूसरा प्रश्न है, जहां चिकित्सा करवाने के लिए मरीज भर्ती होते हैं उसे क्या कहते हैं? अस्पताल। क्या कहते हैं? अस्पताल। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों के वचन बदलकर लिखिए। कार, कार अगर एक वचन है तो आपको बहुवचन करना है, बहुवचन है तो एक वचन करना है। तो कार शब्द क्या है? एक वचन है, उसे बहुवचन करना है तो क्या होगा? कारे। गाड़ी एक वचन है, उसे क्या करना है? बहुवचन, गाड़िया होगा। पहिया, पहिया मतलब एक वचन, तो आपको क्या करना है? पहिए मतलब बहुवचन करना है। ट्रक एक वचन है, आपको ट्रके ये बहुवचन करना है। छात्रों, कृति क्रमांक शब्द संपदा में तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्यों में कारक रेखांकित कर उनके नाम और चिन्ह लिखिए। अजीब शंकाओं से परेशान हो उठा, शंकाओं से, से ये क्या है? कारक है। तो किसमें आता है ये? करण कारक। परेशान होने के लिए साधन कौन सा है? शंका। जो साधन होता है कार्य घटने के लिए, <clears throat> होने के लिए, क्रिया होने के लिए, उसे कहते हैं करण कारक। तो से ये क्या हो गया? करण कारक। दूसरा वाक्य है, मा, हे मानव, हे मानव मुझे क्षमा कर, मैं पृथ्वी से बहुत दूर पहुंच चुका हूं। हे मानव, हे जो है ना, ये शब्द क्या है? संबोधन कारक है। क्या है? संबोधन कारक है। यहां उत्तर में देखिए संबोधन कारक। से मैं पृथ्वी से बहुत दूर, मेरा और पृथ्वी का संबंध बताया है, तो ये संबंध कारक हो गया। छात्रों, कृति क्रमांक चौथी स्वमत, आपको अभिव्यक्ति लिखनी है।
परिवार के किसी व्यक्ति के अचानक गुम हो जाने पर घर के लोगों की बेचैनी के बारे में अपने विचार लिखिए। आप अपने मन से भी लिख सकते हैं विचार, वो भी सही होंगे, लेकिन यह उदाहरण के तौर पर दिए हैं। परिवार के किसी व्यक्ति के अचानक गुम हो जाने पर घर के लोगों की हालत बुरी हो जाती है। उनके मन में तरह तरह की शंकाएँ उत्पन्न होती है, जहाँ भी उस व्यक्ति के होने की संभावना हो सकती है। वहाँ से जानकारी पाने की व्यवस्था की जाती है। उसके मित्रों और रिश्तेदारों से उसके बारे में पूछताछ की जाती है। जब उसके बारे में पता लगाने के सारे प्रयास निष्फल हो जाते हैं तो अंत में पुलिस को सूचित किया जाता है। इस दौरान घर के लोगों का बुरा हाल होता है। जब तक गुम गया व्यक्ति मिल नहीं जाता, तब तक घर में मातम नाराज़गी का छाया, <clears throat> मातम छाया रहता है। छात्रों, परिचित क्रमांक तीसरा। कहाँ से शुरू होता है, कहाँ ये परिचित क्रमांक पाठ्य पुस्तक पृष्ठ क्रमांक मतलब पन्ना नंबर बाईस पर है। कहाँ से शुरू होता है? धीरे धीरे कहीं यहाँ से शुरू होता है। तो कहाँ <clears throat> कहाँ समाप्त होता है, खत्म होता है? बात से कुछ सबक लेंगे, यहाँ तक है परिच्छेद। पूरे परिच्छेद को पढ़ लीजिए और उस परिच्छेद में कुछ कठिन शब्द आए। हालत, हालत का मतलब दशा, प्रतीक्षा मतलब इंतजार, हतप्रभ मतलब भौचक्का, ब्रह्मांड संपूर्ण विश्व, उन्नतिशील मतलब प्रगतिशील, सबक मतलब शिक्षा। छात्रों, इस परिच्छेद पर आधारित आपको कुछ कृतियाँ हल करनी है। तो प्रश्न है आपको यहाँ पर दिया हुआ, निम्नलिखित परिच्छेद पढ़कर सूचनाओं के अनुसार कृतियाँ कीजिए। पहली आकलन कृति आकृति पूर्ण कीजिए। श्रीमती भटनागर की दशा कैसी हो गई है? कैसी हो गई श्रीमती भटनागर की दशा? घोर निराशा, पागल जैसी स्थिति, ये जैसी <clears throat> ऐसी उनकी स्थिति हो गई है। अगला प्रश्न है, श्रीमती भटनागर पर सवार धुन, क्या सवार हो गया उनके मन पर? तो रोज सुबह दरवाजे पर खड़ी होकर इंतजार करती रहती है, मतलब रोज सुबह दरवाजे पर खड़ी होकर इंतजार करना, यही धुन है। अगला प्रश्न है छात्रों, वाक्य पूर्ण कीजिए। श्रीमती भटनागर को दरवाजे पर फिर से दिखाई दिए, क्या दिखाई दिए फिर से? पूरा कीजिए वाक्य। वैसी गाड़ी के पहियों के निशान, ये लिखना है और उसके नीचे अधोरेखांकित करना है। दूसरा वाक्य है, पुलिस का एक दल आया, आगे रिक्त स्थान दिया है, उसे आपको पूरा करना है। तो यहाँ पुलिस का एक दल आया श्रीमती भटनागर के घर पर भी। आकृति मतलब कृति दूसरी, आकलन कृति कीजिए, आकृति पूर्ण कीजिए। श्रीमती भटनागर के लिए भेजी गई वस्तु, कौन सी वस्तु भेजी गई श्रीमती भटनागर के लिए? तो यहाँ उत्तर है लिफाफे में बंद सीढ़ी आ गई। और दूसरा प्रश्न है नए ब्रह्मांड की विशेषताएं। जो नए ब्रह्मांड पर अपहरण किया गया था डॉक्टर का, तो उस ब्रह्मांड की विशेषता क्या है? तो परिच्छेद में देखिए क्या है विशेषता। अनेक सूर्य है, सभी सूर्यों के अपने अपने ग्रह है और सभी ग्रहों पर इंसानी बस्ती है। लोग धरती वालों से कई गुना उन्नतिशील है। छात्रों, कृति क्रमांक तीन, शब्द संपदा कृति। निम्नलिखित वाक्यों में कारक रेखांकित कर उनके नाम लिखिए। श्रीमती श्रीमती भटनागर ने, मतलब ने अगर आया तो होता है कर्ता कारक। दरवाजे पर जिसका आधार लिया जाता है उसे कहते हैं अधिकरण कारक। तो पर ये क्या हो गया? अधिकरण कारक। फिर से वैसी ही गाड़ी के पहियों के निशान देखे, के शब्द क्या हुआ? संबंध कारक। दोनों भी के संबंध कारक है। गाड़ी के पहियों के और निशान का संबंध के शब्द ने दिया है। दूसरा वाक्य है, उस सीढ़ी को तुरंत सुनने की व्यवस्था की जाए। सीढ़ी को सुनने के लिए जो कार्य किया जाता है दूसरों के लिए, किसी के लिए, उसे कहते हैं संप्रदान कारक। तो यहाँ को शब्द क्या है? ये विभक्ति चिन्ह क्या है? संप्रदान कारक का चिन्ह है। और की सुनने की व्यवस्था मतलब संबंध कारक है। अगला वाक्य है, घर से बाहर गए उन्हें, घर से बाहर गए उन्हें काफी समय हो गया था। घर से बाहर गए, अलग होने का भाव हो गया। घर से बाहर गए मतलब घर से अलग हो गए। अ, अलग होने का भाव अगर रहा तो अपादान कारक होता है। तो से ये विभक्ति क्या है? ये अपादान कारक है। छात्र कृति क्रमांक चौथी, स्वमत अभिव्यक्ति, आपके मन से विचार आप लिख सकते हैं। यदि मैं डॉक्टर भटनागर की जगह होता या होती तो इस विषय पर अपने विचार लिखिए। तो आप क्या करते हैं, आपके मन से भी आप लिख सकते हैं, वो आपका उत्तर भी सही होगा। या उदाहरण के तौर पर उत्तर दिया है, कैसा होगा? डॉक्टर भटनागर एक सेवाभावी डॉक्टर थे। वे मरीजों की देखभाल करने के लिए हमेशा तैयार रहते थे। ऐसे डॉक्टर की मरीजों को बहुत जरूरत थी। डॉक्टर भटनागर का अपहरण कर दूसरे ग्रह पर ले जाना उसके <clears throat> उनके साथ अन्याय था। मैं डॉक्टर भटनागर की जगह होता तो अपहरण करने वालों से अनुरोध करता कि मैं उनके ग्रह के लोगों की चिकित्सा जरूर करूंगा।
पर पृथ्वी के अपने मरीजों और अपने परिवार से भी समय समय पर मिलने की छुट, मुझे छुट्टी दी जानी चाहिए। अपने स्वार्थ के लिए इस तरह बंधन बना कर ले जाना मैं बिल्कुल पसंद नहीं करता। मुझे उस ग्रह के मरीजों की चिकित्सा करने में कोई ऐतराज नहीं होता, पर अपनी ये मांग भी मैं उनके सामने रखता। मानवता के आधार पर शायद वे मेरा आग्रह मान भी लेते। छात्रों, परिच्छेद क्रमांक चौथा कहाँ से शुरू होता है? देखिए, पाठ्य पुस्तक पृष्ठ क्रमांक तेईस पर और चौबीस पर है। तेईस पर आरंभ होता है परिच्छेद और चौबीस पर समाप्त होता है। कहाँ से शुरू होता है? इस ग्रह का नाम यहाँ से शुरू होता है। तो ऐसे ही दिन आने में देर नहीं लगेगी, यहाँ समाप्त होता है। छात्रों, पुस्तक में आप इस परिच्छेद को ध्यान लगाकर एक बार पढ़ लीजिए और फिर इस पर आधारित जो कृतियाँ दी है उसे हल कीजिए। इस परिच्छेद पर आधारित कुछ कठिन शब्दार्थ हैं। यान, यान का मतलब सवारी, अपहरण मतलब उठा ले जाना, उसे अंग्रेजी में किडनैप कहते हैं। चरम सीमा मतलब अंतिम सीमा, सड़न मतलब सड़ना, नकारा निकम्मा, दूषित दोषयुक्त, गंधा। छात्रों, यहाँ पर कृतियां दी हैं, आपको एक एक कृति हल करनी है। प्रश्न है, निम्नलिखित परिच्छेद पढ़कर सूचनाओं के अनुसार कृतियां कीजिए। इस प्रश्न को कृतियां कहना चाहिए, तो ये कृति है। कृति पहले आकलन कृति, आकृति पूर्ण कीजिए। ग्रह पर भिन्नता दर्शाने वाले घटक, ग्रह पर कौन कौन सी भिन्नता दर्शाने वाले घटक है जरा बताइए। तो घटक कौन से? अंतरिक्षयान, घर, कारखाने, बाजार, बस्तियां, मोटरें, ये भिन्नता दर्शाने वाले घटक है। अगली कृति है ग्रहों के, ग्रह के यानों की विशेषता। यान कैसा है, यान की विशेषता क्या है? ग्रह के यानों की विशेषता, एक ग्रह से दूसरे ग्रह पर आसानी से जाने आने में सक्षम है वो। तीसरा प्रश्न है, ग्रह के लोगों की प्रगति कैसे, चिकित्सा क्षेत्र में कैसी है और विज्ञान क्षेत्र में कैसी है? तो देखिए उत्तर क्या होगा उसका, परिच्छेद में ढूंढिए। चिकित्सा क्षेत्र में कैसी प्रगति उनकी, अत्यंत पिछड़ापन है। विज्ञान क्षेत्र में कैसी है, चरम सीमा पर है, अंतिम सीमा पर है, मतलब बहुत प्रगति की हुई है। छात्रों, कृति क्रमांक दूसरी आकलन कृति, आकृति पूर्ण कीजिए। ग्रह पर आदमियों और मशीनों का अनुपात, अनुपात का मतलब होता है प्रमाण, उनकी तुलना जो होती है वो प्रमाण जो होता है वो। तो कैसा है प्रमाण उनका? ग्रह पर आदमियों और मशीनों का अनुपात कैसा है? आदमी कम और मशीनें ज्यादा। दूसरा प्रश्न है, परिच्छेद में आई जानलेवा बीमारी। कौन सी बीमारी है उस नए ग्रह पर जो आई है वो? वो सड़न रोग है। क्या है? सड़न रोग। शरीर का कोई भी हिस्सा अचानक सड़ने <clears throat> सड़ने लगता है और वो आदमी कुछ दिनों बाद मर जाता है। तीसरा अगला प्रश्न है, डॉक्टर भटनागर का अपहरण किया गया, किसके लिए किया गया, क्यों किया? तो ग्रह के लोगों की चिकित्सा करने के लिए उनका अपहरण किया गया। न जो जहां पर अपहरण करके लेके गया ना, वहां के लोगों को सड़न रोग हो गया था, उन रोग से बचने के लिए डॉक्टर का अपहरण किया गया था, चिकित्सा करने के लिए, इलाज करने के लिए। छात्रों, कृति क्रमांक तीसरी शब्द संपदा कृति है। यहाँ निम्नलिखित वाक्यों में कारक रेखांकित कर उनके नाम और चिन्ह चिन्ह लिखिए। इस ग्रह का नाम विचित्र सा है। ग्रह का नाम विचित्र सा है। उत्तर क्या होगा? संबंध कारक। आप देखें, संबंध कारक। दूसरा वाक्य है, यहां भी लोगों ने जहां जहां ने विभक्ति चिन्ह आता है वो क्या होता है? कर्ता कारक होता है। के लिए, के लिए रहा तो संबंध कारक होता है। क्या होता है? ने कर्ता कारक और के लिए संप्रदान कारक। सॉरी, संबंध कारक नहीं, संप्रदान कारक। जिसके लिए काम किया जाता है उसे कहते हैं संप्रदान कारक, तो संप्रदान कारक। ठीक है। तीसरा वाक्य है, इस पूरे ग्रह में मशीनें ज्यादा और आदमी कम हैं। में, में का मतलब होता है अधिकरण कारक। क्या होता है? अधिकरण। में पर, जहां आधार की जरूरत होती है ना, उसे कहते हैं अधिकरण कारक। अगला वाक्य है, उद्योगों के विकास से मशीनों की संख्या बढ़ रही है। के से की, उद्योगों के मतलब संबंध कारक। फिर लिखा क्या है? विकास से क्या हो गया? करण कारक, जो हथियार साधन है। और की क्या वाक्य है? मशीनों की, अर्थात हो गया संबंध कारक। छात्रों, कृति क्रमांक चौथी, नकारापन के दुष्परिणाम। इस विषय पर लगभग आठ से दस पंक्तियां या वाक्य में अपने विचार लिखना है। तो यहाँ उदाहरण के तौर पर दिया हुआ उत्तर है, नकारापन का अर्थ है निकम्मापन, यानी कुछ न करना। कुछ लोगों का आलस्य जो होता है ना, वो नकारापन का एक रोग जैसा होता है। और कुछ लोग अत्यधिक सुख सुविधाओं के कारण नकारा हो जाते हैं। बहुत सारे हो गए। कोई काम न करना और हाथ पांव न हिलाना आदमी को जड़ बना देता है।
इससे स्थूलता, जोड़ों में दर्द तथा विविध प्रकार की बीमारियाँ घेर लेती है। धीरे धीरे मनुष्य कमज़ोर होता जाता है। कभी कभी उसे भयानक बीमारियों भी हो जाती है। इसका अंत निराशा में होता है। लेकिन मनुष्य को तब भी अपनी भूल का एहसास नहीं होता। इसलिए जहाँ तक हो सके हमें मशीनों और अत्यधिक सुख सुविधाओं पर आश्रित रहने के बजाय स्वयं काम करने, अपने हाथ पांव सक्रिय रखने तथा व्यायाम करने की आदत डालनी चाहिए। इससे हम स्वस्थ रह सकते हैं। नकारापन शैतान का घर होता है। छात्रों, ये उत्तर अगर आप आपके मन से भी लिखेंगे तो भी वो सही होगा। परिच्छेद क्रमांक पांचवा कहाँ से शुरू होता है, कहाँ है? तो ये परिच्छेद क्रमांक पांचवा है, पाठ्य पुस्तक पृष्ठ क्रमांक चौबीस पर देखिए पुस्तक में कहाँ शुरू होता है। अब स्थिति यह है, यहाँ से शुरू होता है तो वैज्ञानिक को और डॉक्टरों को लाया जाए, यहाँ समाप्त होता है। इस परिच्छेद को आप ध्यान से एक बार पढ़ लीजिए और कृतियाँ हल कीजिए। इस परिच्छेद में कुछ शब्दार्थ है, कठिन शब्दार्थ। चिमनिया, चिमनिया किसे कहा गया? कारखानों में धुआँ निकलने का साधन जो होता है उसे कहते हैं चिमनिया। दैत्याकार, दैत्याकार का यह अर्थ होता है विशाल, बहुत बड़ा। मुसीबत मतलब संकट। सिद्धांत निश्चित क्या हुआ मत। घातक मतलब हानिकर, जानलेवा। छात्रों, आपको इस परिच्छेद पर आधारित कुछ कृतियाँ हल करनी है। प्रश्न मतलब कृति, निम्नलिखित परिच्छेद पढ़कर सूचनाओं के अनुसार कृतियाँ कीजिए। कृति पहली आकलन कृति, आकृति पूर्ण कीजिए। ग्रह के लोगों के लिए चेतावनी, ग्रह के लिए, <clears throat> ग्रह के जो लोग हैं उनके लिए कौन चेतावनी है, कौन सूचना है? तो सूचना कौन सी है? इंसानों का नामो निशान मिट जाएगा। अगर ये सड़न रोग ऐसा ही फैलता रहा तो इंसान वहां से पूरी तरह से समाप्त हो जाएंगे, नष्ट हो जाएंगे, इसलिए वो चेतावनी है। दूसरा प्रश्न है, <clears throat> सौरमंडल के अन्य ग्रह पर बसे लोगों की चिकित्सा शास्त्र में पिछड़े रहने के कारणों की सूची तैयार कीजिए। कौन कौन से तीन कारण बताइए। तो कौन से कारण जरा देखिए। पहला कारण है शरीर बहुत मजबूत होना, उस ग्रह के लोगों का शरीर मजबूत है। दूसरा कारण है उनकी ऊप, <clears throat> उनकी ऊपरी चमड़ी जो है ना वो मोटे प्लास्टिक जैसे पदार्थ की बनी हुई है। और तीसरा कारण है बीमार वो कभी पड़ते नहीं, बीमार न पड़ना, ये कारण है। अगला प्रश्न है छात्रों, प्रश्न क्रमांक तीसरा, और वो है ग्रह के लोगों की शारीरिक बनावट कैसी है। बनावट कैसी है ग्रह के लोगों की शारीरिक बनावट? मजबूत शरीर ऐसी है, मोटे प्लास्टिक जैसे चमड़ी, मोटे प्लास्टिक जैसी उनकी चमड़ी है। छात्रों, कृति क्रमांक दूसरी आकलन कृति आकृति पूर्ण कीजिए। ग्रह के लोगों की योजना, जो दूसरा ग्रह है जहां डॉक्टर का अपहरण किया गया, उन लोगों की योजना कौन सी है, कौन सा प्लानिंग उनका आगे? तो वो प्लानिंग ये है, योजना से पृथ्वी से और वैज्ञानिक वैज्ञानिकों को ले जाना या ले आना उनके ग्रह पर, ये उनकी योजना है। दूसरा प्रश्न है, डॉक्टर भटनागर के दो काम। डॉक्टर भटनागर उस ग्रह पर दो काम कर रहे हैं, कौन कौन से काम कर रहे हैं? पहला काम है इलाज के लिए दवाएं बनाना, दूसरा काम है अंग प्रत्यारोपण के लिए साज सामान बनवाना। तीसरा प्रश्न है छात्रों, डॉक्टर भटनागर के छुटकारे का मार्ग, डॉक्टर भटनागर वहां से कब छूट सकते हैं, इसके लिए कौन सा रास्ता है? तो रास्ता है जब लोगों को मुसीबत से बचने का रास्ता बता सकेंगे तभी वो छूट सकेंगे। इसलिए रास्ता बता सकेंगे, जब वे लोगों को मुसीबत से बचने का रास्ता बता सकेंगे तभी वो छुटकारा पा सकते हैं, ये लिखना है। कृति क्रमांक तीसरी शब्द संपदा कृति है। ये प्रश्न भी आपको कारक पर आधारित है। छात्रों, निम्नलिखित वाक्यों में कारक रेखांकित करके उनके नाम और चिन्ह लिखिए। लोगों को चिकित्सा की जरूरत ही नहीं होती, तो लोगों को मतलब जिनके लिए काम किया जाता है उसे क्या कहते हैं? संप्रदान कारक। चिकित्सा की संबंध कारक की क्या है? संबंध कारक। दूसरा वाक्य है, इसी कारण ये लोग चिकित्सा में पीछे रह गए। में पर जो शब्द हैं वो अगर है वो चिन्ह क्या है? अधिकरण कारक। आधार दिया जाता है उसे कहते हैं अधिकरण कारक। तीसरा है मैंने, मैं इस शब्द को ने ये चिन्ह लगा है और ने जहां लगता है वो कहते हैं, उसे कहते हैं कर्ता कारक। मैंने सड़न रोग का का क्या है? संबंध कारक, अध्ययन कर लिया। और अंतिम वाक्य, इस घातक रोग के इलाज के लिए दवाएं बनाना है। रोग के लिए, जिसके लिए <clears throat> रोग के तो संबंध कारक, के लिए क्या होता है? अधिकरण कारक। यहाँ अधिकरण के लिए ऊपर एक वाक्य देखा हमने, वो संप्रदान कारक था, लेकिन यहाँ किसी के लिए काम के बदले जो आधार है कौन सा, इलाज करने का, इसलिए ये, ये क्या है? अधिकरण कारक है। छात्रों, अंतिम प्रश्न है स्वमत अभिव्यक्ति। स्वास्थ्य की समस्या सभी जगह पाई जाती है, इस विषय पर अपने आठ से दस पंक्तियों में विचार व्यक्त कीजिए, स्पष्ट कीजिए या लिखिए। तो मनुष्य एक चेतन प्राणी है। यहाँ आपको उदाहरण के तौर पर उत्तर दिया जा रहा है, आप आपके मन से भी लिख सकते हैं इस मुद्दों के आधार पर। मनुष्य एक चेतन प्राणी है, उसे जीवित रहने के लिए प्राणवायु, जल और भोजन की आवश्यकता होती है। साथ ही उसे अन्य क्रियाएँ भी करनी ज़रूरी होती है। भोजन के स्वास्थ्य, <clears throat> भोजन से स्वास्थ्य बनता है और इसकी किसी तत्व की कमी के कारण उसे बीमारियाँ भी होती है। बीमारियों से स्वस्थ होने के लिए दवाएँ लेनी पड़ती है। प्राणियों प्राणियों के लिए यह स्वाभाविक प्रक्रिया है। वह जल, थल, आकाश किसी स्थान पर हो, स्वास्थ्य की समस्या उसके साथ जुड़ी होती है। जगत में ऐसा कोई जीव नहीं है जो कभी बीमार न पड़ता हो अथवा उसे दवा <clears throat> दवा न लेनी पड़ती हो। अंतरिक्ष यात्रियों को भी अंतरिक्ष में भेजते समय इस बात की समुचित व्यवस्था की जाती है कि उनका स्वास्थ्य ठीक रहे। स्वास्थ्य ही समस्या, <clears throat> स्वास्थ्य की समस्या हर जगह पाई जाती है। छात्रों, यहाँ पर ये स्वाध्याय समाप्त होता है। आप इस वीडियो को बार बार देखें, उसे समझ लें। अपने दोस्तों को ये वीडियो की लिंक शेयर कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए। और हाँ, अगर आप पहली बार मेरी इस वीडियो को देख रहे हो तो मेरा यूट्यूब चैनल ज्ञान समृद्धि दिशा, इसे सब्सक्राइब अवश्य कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो आप आसानी से देख सकेंगे। धन्यवाद।